नमस्कार friends, स्वागत है आप सभी का solution Abhishek YouTube channel में। friends, इस Video में भारत के प्रमुख नदी बांधों से रिलेटेड टॉप 30 प्लस क्वेश्चन इस Video में कवर करेंगे। सारे क्वेश्चन जो है एमसीक्यू टाइप्स हैं, तो आपको स्कोर जरूर बताना है कि आप लोगों ने 30 प्लस में से कितना स्कोर किया है। तो इस Video में 30 प्लस क्वेश्चन फुल्ली डिटेल से कवर करेंगे। तो इस टॉपिक से एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन बनेंगे तो सभी क्वेश्चंस को इस Video में कवर करेंगे। तो इसके बाद आपको कोई दूसरी Video देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप इस Video को पूरा देख लेते हैं तो। तो चलिए इस Video को शुरू करते हैं। इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक से दो दिन में मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो Video के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए Video को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए Video को शुरू करते हैं।
सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन जो है, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो भारत का सबसे ऊंचा बांध जो है आप लोग पहले सोच लीजिए, तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, भारत का सबसे ऊंचा बांध जो है ये टिहरी बांध है। और टिहरी बांध की जो कुल ऊंचाई है ये 260.5 मीटर या फिर 855 फीट है। और टिहरी बांध जो है उत्तराखंड राज्य के टिहरी जिले में स्थित है। और टिहरी बांध जो है ये भागीरथी तथा भिलंगना नदी के संगम पर स्थित है। और टिहरी बांध को स्वामी राम तीर्थ सागर बांध भी कहते हैं। तो यहाँ से आप लोग ये एक्स्ट्रा फैक्ट जरूर याद रखें, भारत का सबसे ऊंचा बांध टिहरी बांध है। और टिहरी बांध की जो कुल ऊंचाई है 260.5 मीटर या 855 फीट है। अगर बात करें टिहरी बांध कहाँ स्थित है, तो ये उत्तराखंड राज्य के टिहरी जिले में स्थित है। और जो टिहरी बांध है ये किस नदी पर है, तो भागीरथी तथा भिलंगना नदी पर स्थित है। और टिहरी बांध को जो है स्वामी राम तीर्थ सागर बांध भी कहते हैं। तो आपको जो है Video अगर पसंद आ रही है तो Video को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू जो है, हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? तो हीराकुंड बांध जो है किस राज्य में है आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हीराकुंड बांध जो है ये उड़ीसा राज्य में स्थित है। और हीराकुंड बांध जो है उड़ीसा राज्य के संबलपुर जिले में बना है। और हीराकुंड बांध की ऊंचाई जो है 60.96 मीटर तथा लंबाई इसकी जो है 25.8 किलोमीटर या फिर लगभग 26 किलोमीटर है। और हीराकुंड बांध जो है ये महानदी पर स्थित है, ये उड़ीसा के संबलपुर जिले में स्थित है। और हीराकुंड बांध जो है भारत का सबसे लंबा बांध है। भारत का सबसे लंबा बांध जो है हीराकुंड बांध है। और भारत का सबसे ऊंचा बांध जो है ये टिहरी बांध है। तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो भारत का सबसे लंबा बांध जो है अभी मैंने आपको बताया था, तो इसका आंसर जो हो जाएगा हीराकुंड बांध, जो कि उड़ीसा राज्य के संबलपुर जिले में स्थित है।
उड़ीसा राज्य के संबलपुर जिले में बना है। और हीराकुंड जो हीराकुंड बांध की जो कुल ऊंचाई है ये साठ पॉइंट छियानवे मीटर तथा इसकी लंबाई जो है ये 26 किलोमीटर है लगभग। और हीराकुंड बांध जो है ये महानदी नदी पर स्थित है और हीराकुंड बांध जो है भारत का सबसे लंबा बांध है। तो इसका आंसर जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर जो है, अलमाटी बांध किस नदी पर निर्मित है? तो अलमाटी बांध जो है ये किस नदी पर निर्मित है आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये कृष्णा नदी पर निर्मित है, तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अलमाटी बांध जो है कृष्णा नदी पर निर्मित है। अलमाटी बांध जो है कर्नाटक राज्य के उत्तर में स्थित है। अलमाटी बांध परियोजना जो है ये जुलाई 2005 में तैयार हुई थी। अलमाटी बांध को लाल बहादुर शास्त्री सागर बांध भी कहते हैं, लाल बहादुर शास्त्री बांध सागर बांध भी कहते हैं अलमाटी बांध को। तो ये चीज़ आप याद रखें, ये कृष्णा नदी पर स्थित है और ये जो है कर्नाटक राज्य में है और इसको जो है लाल बहादुर शास्त्री सागर बांध भी कहते हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, हीराकुंड बांध किस नदी पर निर्मित है? तो हीराकुंड बांध जो है ये मैं बता चुका हूं आपको, ये महानदी पे है और ये भारत का सबसे लंबा बांध है। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये उड़ीसा राज्य के संबलपुर जिले में स्थित है। हीराकुंड बांध की जो कुल ऊंचाई है साठ पॉइंट छियानवे मीटर है और लगभग इसकी जो जो इसकी लंबाई है ये है कितनी, तो ये है 26 किलोमीटर की। और हीराकुंड बांध जो है ये महानदी पर है और हीराकुंड बांध जो है भारत का सबसे लंबा बांध है। friends, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, रानी लक्ष्मीबाई बांध किस नदी पर निर्मित है? तो आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। रानी लक्ष्मीबाई जो बांध है ये बेतवा नदी पर स्थित है, तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। रानी लक्ष्मीबाई बांध जो है ये बेतवा नदी पर निर्मित है। रानी लक्ष्मीबाई बांध जो है उत्तर प्रदेश के झांसी जिले में बना है और रानी लक्ष्मीबाई बांध को जो है राजघाट बांध भी कहते हैं। तो ये बेतवा नदी पे है। रानी लक्ष्मीबाई बांध उत्तर प्रदेश के झांसी जिले में स्थित है और इसको जो है राजघाट बांध भी कहते हैं रानी लक्ष्मीबाई बांध को। तो ये चीज़ आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन जो है, टिहरी बांध किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? तो मैं आपको बता चुका हूं, आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा भागीरथी तथा भिलंगना नदी पर स्थित है टिहरी बांध। और टिहरी बांध जो है ये जो है भारत का सबसे ऊंचा बांध है। टिहरी बांध की जो कुल ऊंचाई है ये 260.5 मीटर या 855 फीट है। और टिहरी बांध जो है उत्तराखंड राज्य के टिहरी जिले में स्थित है। और टिहरी बांध जो है भागीरथी तथा भिलंगना नदी के संगम पर बना है। और टिहरी बांध जो है, टिहरी बांध को जो है स्वामी राम तीर्थ सागर बांध भी कहते हैं। तो ये चीज़ आप याद रखें, ये भारत का सबसे ऊंचा बांध है टिहरी बांध। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, मेट्टूर बांध किस राज्य में स्थित है?
आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा मेटूर बांध जो है ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है, तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मेटूर बांध जो है कावेरी नदी पर निर्मित है और मेटूर बांध तमिलनाडु राज्य में, तमिलनाडु राज्य का सबसे बड़ा बांध है। तो यहाँ पे आप लोग जो है मेटूर बांध जो है तमिलनाडु राज्य का सबसे बड़ा बांध है, ये चीज़ आप याद रखें। और इसका निर्माण जो है 1934 में हुआ था, ये चीज़ आप याद रखें। मेटूर बांध जो है तमिलनाडु राज्य का सबसे बड़ा बांध है और ये जो है कावेरी नदी पर निर्मित है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बना है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा भाखड़ा नांगल बांध जो है सतलज नदी पर स्थित है, तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यह बांध जो है दो बांधों को मिलाकर, भाखड़ा और नांगल बांधों को मिलाकर बना है। भाखड़ा बांध जो है ये नांगल बांध से तेरह किलोमीटर की दूर पर बना है, तो ये चीज़ आप याद रखें। भाखड़ा बांध जो है ये नांगल बांध से तेरह किलोमीटर की दूरी पे बना है और इसका जो मेन उद्देश्य है ये जल विद्युत उत्पादन और सिंचाई है। और भाखड़ा नांगल बांध जो है ये विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध जो है ये भाखड़ा नांगल बांध है, तो ये चीज़ आप याद रखें। अब आगे देख लेते हैं, भाखड़ा नांगल बांध जो है, भाखड़ा नांगल बांध दो बांधों को मिलाकर बनाया गया है, भाखड़ा बांध और नांगल बांध। तो भाखड़ा बांध जो है ये पंजाब के होशियारपुर जिले में सतलज नदी पर बना है, जबकि जो नांगल बांध है ये हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में सतलज नदी पर बनाया गया है। तो ये चीज़ आप याद रखें, भाखड़ा बांध जो है ये पंजाब के होशियारपुर जिले में स्थित है सतलज नदी पर, और नांगल बांध जो है ये हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में सतलज नदी पर बना है। दोनों ही बांध सतलज नदी पर बने हैं, तो ये चीज़ आप याद रखें। जो है सबसे पहले जो है नांगल बांध जो है पानी को कंट्रोल करता है और बचा हुआ जो पानी का कंट्रोल है ये पंजाब में जाके जो है भाखड़ा बांध कंट्रोल करता है, तो ये चीज़ आप याद रखें। इन दोनों बांधों का जो मेन उद्देश्य है कि अगर नांगल बांध टूट जाता है तो भाखड़ा बांध जो है ये उसको संभाल लेगा, अगर जो है भाखड़ा बांध टूट जाता है तो नांगल उसको संभाल लेगा। तो यहाँ पे जो है ये इसका मेन रीज़न है। और यह टिहरी बांध के बाद भारत का दूसरा सबसे ऊंचा बांध है। तो भारत का सबसे ऊंचा बांध जो है ये टिहरी बांध है, मैं आपको बता चुका हूँ। उसके बाद ये दूसरा सबसे ऊंचा बांध है भाखड़ा नांगल बांध जो है ये भारत का दूसरा सबसे ऊंचा बांध है। और पहला भारत का सबसे ऊंचा बांध जो है ये टिहरी बांध है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। और भाखड़ा नांगल परियोजना जो है ये भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। भाखड़ा नांगल परियोजना भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। यह राजस्थान, पंजाब और हरियाणा की संयुक्त परियोजना है, तो ये चीज़ आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन जो है, इंदिरा सागर बांध किस नदी पर निर्मित है? तो इंदिरा सागर बांध जो है ये किस नदी पे है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा नर्मदा नदी, तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
इंदिरा सागर बांध जो है मध्य प्रदेश राज्य के खंडवा जिले में स्थित है। मध्य प्रदेश राज्य के खंडवा जिले में स्थित है और इंदिरा सागर बांध जो है ये नर्मदा नदी पर बना है। तो ये चीज़ आप याद रखें। friends, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर निर्मित है? तो नागार्जुन सागर बांध जो है ये किस नदी पे है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये कृष्णा नदी पर स्थित है। नागार्जुन सागर बांध जो है ये तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के बॉर्डर पर स्थित है। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के जो है सीमा पर स्थित है। कौन सा बांध? नागार्जुन सागर बांध और कृष्णा नदी पर स्थित है। और नागार्जुन सागर बांध से निर्मित नागार्जुन सागर झील जो है ये दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है। तो जो नागार्जुन सागर बांध से निर्मित जो नागार्जुन सागर झील है ये दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है। और यहाँ पे आप लोग भारत की कर लीजिए, विश्व की जगह भारत कर लीजिए। तो भारत की सबसे बड़ी जो कृत्रिम झील है ये गोविंद बल्लभ पंत सागर झील है। भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील जो है, मानव निर्मित झील जो है, कृत्रिम झील जो है उसको कहते हैं जो मानव के द्वारा निर्मित की जाती है, तो उसी को हम कहते हैं कृत्रिम झील। तो गोविंद, गोविंद बल्लभ पंत सागर झील जो है ये भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है, मतलब मानव निर्मित झील है सबसे बड़ी, जो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की सीमा पर स्थित है। तो ये चीज़ आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, थीन बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो थीन बांध जो है ये किस नदी पर है आप लोग सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा रावी नदी। तो थीन बांध जो है रावी नदी पर स्थित है। थीन बांध पंजाब राज्य के पठानकोट जिले में बनाया गया है और ये रावी नदी पर बनाया गया है। तो ये चीज आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13, शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना जो है ये है कर्नाटक राज्य में। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना जो है ये कर्नाटक राज्य के मांड्या जिले में स्थित है। कर्नाटक राज्य के मांड्या जिले में स्थित है। शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना जो है ये कावेरी नदी में बनाया गया है। तो ये चीज आप याद रखें, कावेरी नदी पर बनाया गया है शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना। तो ये चीज आप याद रखें, ये कर्नाटक राज्य के मांड्या जिले में स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14 जो है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी सरदार सरोवर परियोजना से संबंधित है? तो आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये नर्मदा नदी। तो सरदार सरोवर परियोजना से संबंधित जो नदी है ये है नर्मदा नदी। सरदार सरोवर परियोजना जो है ये गुजरात राज्य में नर्मदा नदी पर स्थित है। सरदार सरोवर बांध जो है ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा बांध है। भारत का दूसरा सबसे बड़ा बांध जो है ये सरदार सरोवर बांध है। और भारत का सबसे बड़ा बांध जो है ये भाखड़ा नांगल बांध है। और दूसरा सबसे बड़ा बांध जो है ये है कौन सा? तो ये है सरदार सरोवर बांध। ये चीज़ आप याद रखें।
और सरदार सरोवर बांध जो है नर्मदा नदी पर बना है, 138 मीटर ऊंचा है और इसकी नींव सहित जो है एक मीटर का है। तो ये आप यहाँ से याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, नागार्जुन सागर बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? तो नागार्जुन सागर बांध जो है ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के सीमा पर स्थित है। नागार्जुन सागर बांध जो है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की सीमा पर कृष्णा नदी पर बना है। नागार्जुन सागर बांध से निर्मित नागार्जुन सागर झील जो है ये दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी कृत्रिम झील या फिर मानव निर्मित झील है। और यहाँ पे विश्व की जगह आप लोग भारत कर लीजिए, तो यहाँ पे जो है भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील जो है, भारत की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील जो है गोविंद बल्लभ पंत सागर झील है, जो कि उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की सीमा पर स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, निम्नलिखित में से कौन सा बांध नर्मदा नदी पर नहीं है? तो कौन सा बांध जो है ये नर्मदा नदी पर नहीं है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा बाण सागर बांध जो है ये सोन नदी पर है, तो ये चीज़ आप याद रखें। और ये तीनों बांध जो है ये नर्मदा नदी पर हैं, तो ये चीज़ आप याद रखें। जबकि ये बाण सागर बांध जो है ये सोन नदी पर है। तो बाण सागर बांध जो है मध्य प्रदेश राज्य के शहडोल जिले के देवलोंद नामक स्थान पर निर्मित अंतर्राज्यीय बहुउद्देशीय वृहद नदी घाटी परियोजना है। यह बांध जो है मध्य प्रदेश में सोन नदी पर बनाया गया है, तो ये आप याद रखें। सोनभद्र शिला पर बनाया गया है, तो ये चीज़ आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number 17, Dulhasti hydro power plant किस नदी पर स्थित है? तो दुलहस्ती हाइड्रो पावर प्लांट जो है ये चिनाब रिवर पे है, तो चिनाब नदी पर जो है ये दुलहस्ती हाइड्रो पावर प्लांट है। दुलहस्ती हाइड्रो पावर प्लांट जो है ये केंद्र शासित प्रदेश जम्मू एवं कश्मीर के किश्तवाड़ जिले में स्थित है। दुलहस्ती हाइड्रो पावर प्लांट जो है ये चिनाब नदी पर स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 जो है, गोविंद बल्लभ सागर बांध कहाँ स्थित है? तो गोविंद बल्लभ सागर बांध जो है ये कहाँ स्थित है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये जो है उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। तो गोविंद बल्लभ पंत सागर बांध जो है ये सोनभद्र जिले में, सोनभद्र जिले के पिपरी नामक स्थान पर निर्मित है और ये उत्तर प्रदेश में पड़ता है। सोनभद्र जिला अगर बात की जाए ये करीब जो है 70 वर्ग मील में फैला हुआ है। गोविंद बल्लभ पंत सागर झील जो है ये भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है, तो ये चीज़ आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19 जो है, महानदी पर निर्मित बांध का नाम क्या है? तो महानदी पर जो बांध बना है ये बना है हीराकुंड बांध, तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हीराकुंड बांध जो है ये उड़ीसा जिले के जो है संबलपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ये चीज़ आप याद रखें। उड़ीसा में जो है महानदी पर निर्मित बांध है, ये संबलपुर से 15 किलोमीटर की दूरी पे है और उन्नीस में महानदी पर निर्मित यह बांध संसार का सबसे लंबा बांध है। इसकी कुल जो लंबाई है 25.8 या फिर 26 किलोमीटर की है। तो संसार का सबसे लंबा बांध जो है ये है कौन? हीराकुंड बांध। तो इसको आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, कृष्णा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो कृष्णा सागर बांध जो है ये किस नदी पर है? तो ये कावेरी नदी पर स्थित है। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कृष्णा राजा सागर बांध या फिर कृष्णा सागर बांध भारत के कर्नाटक राज्य में स्थित है। कृष्णा सागर बांध जो है ये कावेरी नदी पर निर्मित है। कावेरी नदी पर जो निर्मित बांध है, शिव समुद्रम बांध जो कि कर्नाटक में है, मेट्टूर बांध जो कि तमिलनाडु में है, ये जो है कावेरी नदी पर स्थित बांध हैं। शिव समुद्रम, मेट्टूर, ये दोनों जो है कावेरी नदी पर स्थित हैं। तो ये चीज़ आप याद रखें। और कृष्णा सागर बांध भी जो है ये भी कावेरी नदी पर स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी वन है, भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना जो है ये है भाखड़ा नांगल परियोजना। तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए भाखड़ा नांगल परियोजना जो है ये पंजाब के पंजाब में सतलज नदी पर निर्मित भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। यह राजस्थान, पंजाब और हरियाणा की संयुक्त परियोजना है। तो ये आप याद रखें, भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना भाखड़ा नांगल परियोजना। friends, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, श्री सेलम बांध किस नदी पर निर्मित है? तो श्री सेलम बांध जो है ये किस नदी पर है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा कृष्णा नदी पर निर्मित है श्री सेलम बांध। अगर बात की जाए श्री सेलम बांध जो है ये आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी पर बनाया गया है। तो श्री सेलम बांध जो है ये आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी पर बनाया गया है और श्री सेल के मुख्य शहर से ये कुछ ही किलोमीटर की दूरी पे है। और इस बांध को जो है नलमाला पर्वतों के भीतर एक गहरी खाई के ऊपर बहुत ही रणनीतिक रूप से बनाया गया है। तो ये चीज़ आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड जो है, इनमें से कौन सा बांध विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है? तो विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध जो है ये कौन सा बांध है? तो भाखड़ा नांगल बांध जो है ये विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध भी है। तो ये चीज़ आप याद रखें। भाखड़ा नांगल बांध जो है दुनिया का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। ये सतलज नदी पर बना है। भाखड़ा नांगल बांध जो है ये टिहरी बांध के बाद दूसरा सबसे ऊंचा बांध है। तो भाखड़ा नांगल बांध जो है ये टिहरी बांध के बाद दूसरा सबसे ऊंचा बांध है और सबसे ऊंचा बांध जो है ये टिहरी बांध है और दूसरा सबसे ऊंचा बांध जो है ये भाखड़ा नांगल बांध है और विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध जो है ये भाखड़ा नांगल बांध है। तो ये आप कंफ्यूज मत होइएगा, सारे क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए हैं फुल डिटेल से। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी फोर है, मैथान बांध किस नदी पर स्थित है? तो मैथान बांध जो है ये किस नदी पर है? तो ये बराकर नदी पर स्थित है। तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मैथान बांध जो है बराकर नदी पर बनाया गया है। मैथान बांध जो है ये झारखंड राज्य के धनबाद जिले में स्थित है। मैथान बांध जो है दामोदर नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत बनाया गया है। 7 जुलाई 1948 को स्वतंत्र भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना जो के रूप में जो है दामोदर नदी घाटी परियोजना अस्तित्व में आई थी। स्वतंत्र भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना जो है ये दामोदर नदी घाटी परियोजना है, तो इसको आप याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25 जो है उकाई परियोजना स्थित है। तो उकाई परियोजना जो है ये कहाँ स्थित है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा गुजरात में ताप्ती नदी पर स्थित है उकाई परियोजना। अगर बात की जाए उकाई परियोजना की तो उकाई परियोजना जो है ये गुजरात में ताप्ती नदी पर स्थित है। यह भारत की जो है एक प्रमुख नदी घाटी परियोजना है। उकाई परियोजना जो है भारत की नदी घाटी परियोजना में से जो है एक है और इस परियोजना के अंतर्गत उकाई बांध ताप्ती नदी पर गुजरात राज्य में सूरत जिले में बनाया गया है। तो यहाँ से आप लोगों को जो है सारे एक्स्ट्रा फैक्ट कवर हो गए होंगे I hope. अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26 जो है पोंग बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो पोंग बांध जो है ये किस नदी पर है? तो ये ब्यास नदी पर स्थित है। पोंग बांध जो है ये ब्यास नदी पर स्थित है, तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पोंग बांध जो है हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में स्थित है और ये जो है ब्यास नदी पर स्थित है पोंग बांध। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना की गई थी। तो कहाँ की गई थी भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना? तो ये दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में की गई थी, तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की जो शुरुआत है अठारह ईस्वी में दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में हुई थी, जहां पहली बार जो है 130 किलोवाट क्षमता का जो है पहला जल विद्युत जो है गृह बनाया गया था। ये चीज़ आप याद रखें। भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र जो है ये दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में बनाया गया था, तो जो मैं आपको बता चुका हूँ। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28 जो है मेजा बांध का निर्माण हुआ है। तो मेजा बांध का निर्माण कहाँ हुआ है? तो ये हुआ है कहाँ? कोठारी नदी पर हुआ है और ये जो है राजस्थान के भीलवाड़ा जिले में स्थित है मेजा बांध। और मेजा बांध जो है ये कोठारी नदी पर बनाया गया है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 29 है, निम्नलिखित में से कौन सा बांध चंबल नदी पर बना है? तो चंबल नदी पर निर्मित बांध जो है ये आपको बताना है। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा राणा प्रताप सागर बांध। राणा प्रताप सागर बांध जो है ये चंबल नदी पर बनाया गया है। राणा प्रताप सागर बांध जो है ये राजस्थान राज्य में स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी जो है, जवाई बांध किस नदी पर स्थित है? तो जवाई बांध जो है ये किस नदी पर है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये लूनी नदी पर स्थित है। तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जवाई बांध जो है ये राजस्थान में लूनी नदी पर स्थित है।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन जो है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें आपको गलत बताना है। तो यहाँ पे जो है नागार्जुन सागर बांध जो है ये किस नदी पर है? तो ये यहाँ पे गोदावरी नहीं होना चाहिए, यहाँ पे कृष्णा होना चाहिए। यहाँ पे जो है कृष्णा नदी होना चाहिए, क्योंकि जो है नागार्जुन सागर बांध जो है ये कृष्णा नदी पर है, तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हीराकुंड बांध महानदी पर है, तो ये सही है। भाखड़ा नांगल बांध जो है सतलज नदी पर है, ये भी सही है। सरदार सरोवर परियोजना जो है ये नर्मदा नदी के अंतर्गत आती है, तो ये तीनों जो है सही हैं। तो इसका जो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, इसमें गलत पूछा था, इसमें गलत जो है ये पहला वाला है जिसमें नागार्जुन सागर बांध को जो है गोदावरी नदी के सामने किया गया था, तो यहाँ पे गोदावरी को गलत कर लीजिए, कृष्णा यहाँ पे कर लीजिए, तो ये इसका सही हो जाएगा। नागार्जुन सागर बांध जो है कृष्णा नदी पर है और नागार्जुन सागर बांध जो है ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की सीमा पर स्थित है, तो ये चीज़ आप याद रखें। अब आप, आप लोगों के लिए जो है एक क्वेश्चन है, आपको रंजीत सागर बांध के बारे में जो है फुल एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है। जैसे मैंने आपको जो है कड़ी मेहनत के साथ आपको जो है फुल्ली डिटेल से मैंने आपको बताया था, तो उसी तरह जो है आपको रंजीत सागर बांध के बारे में जो है कमेंट बॉक्स में फुल्ली डिटेल से आप लोगों को लिखना है। मैं सारे कमेंट को रीड करता हूं, तो आप लोग कमेंट जरूर करिएगा इसका आंसर फुल्ली डिटेल से। थैंक यू friends, आप लोगों ने जो है वीडियो को एंजॉय किया है। आपको अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगर चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।